हाय एवरीवन, आज हम लोग बात करेंगे पेट के कीड़ों के बारे में। पेट में कितने तरह के कीड़े होते हैं, का क्यों होते हैं, उसका क्या लक्षण है और उससे उसका इलाज क्या है और उसका अगर इलाज नहीं कराया जाए तो क्या होगा, है ना, उसके बारे में कोशिश करेंगे एवरीथिंग जानने का। तो सबसे पहले हम लोग ये जानते हैं कि पेट के कीड़े और बैक्टीरिया में क्या अंतर है, क्योंकि बहुत सारे लोग को मैं ये कन्फ्यूज़न दूर करना चाहता हूँ कि कभी भी लोग एंटीबायोटिक्स खाए खाए हुए रहते हैं या होम्योपैथी में ही सेंटोनिन या जो भी दवा आते हैं कीड़े मारने का, तो वो इसलिए वो कहने वो इनके मन में ये कन्फ्यूज़न रहता है कि वो क्या वो पेट के कीड़े से पूरे पेट के कीड़े मर जाएंगे, पेट के कीड़े के दवा से क्या पूरे पेट के कीड़े मर जाएंगे जो अच्छे वाले हैं। कुछ लोग कुछ कुछ जानते हैं, आधा अधूरा जानते हैं, तो वो लोग ये क्वेश्चन ज़्यादा करते हैं। तो सबसे पहली बात कि पेट के कीड़े और पेट के बैक्टीरिया दोनों दो चीज़ हैं। पेट के बैक्टीरिया जो है इन भी माने नंगी आंखों से देखा नहीं जा सकता है, सिर्फ आँख से हम लोग उसको देख नहीं सकते। मान के चलिए चलिए कि वो इनविजिबल थिंग होता है या उसको कहिए माइक्रोस्कोपिक थिंग होता है ना। माइक्रोस्कोपिक थिंग कहने का मतलब सिर्फ उससे उसको हम लोग माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं। तो पेट के बैक्टीरियाज का दवा दूसरा होता है और वर्म का दवा पेट में जो कीड़े होते हैं उस उसको हम लोग नंगी आंखों से देख सकते हैं, है ना। कुछ इतने बड़े होते हैं, कुछ इतने बड़े छः इंच से लेकर के नौ इंच तक हो सकते हैं, लेकिन हम लोग उसको नंगी आंखों से देख सकते हैं, है ना। तो वो ये हो गया। तो सबसे बैक्टीरियाज जो होते हैं दूसरे होते हैं और वो एंटीबायोटिक से वो मर जाते हैं, लेकिन कीड़े नहीं मरते। दोनों का ये ये बात है कि कीड़े के दवा से बैक्टीरिया नहीं मरेगा और बैक्टीरिया के दवा से कीड़ा नहीं मरेगा। तो हमारे पेट में जो कुछ गुड बैक्टीरियाज हैं जिसको हम लोग प्रोबायोटिक्स कहते हैं, हम लोग पहले भी इसको जान चुके हैं फाइबर वाले वीडियो में। Lactobacillus acidophilus, Saccharomyces, Bifidobacterium, E coli. E coli अगर यही बैक्टीरिया बढ़ जाता है तो पेट में दिक्कत करते हैं, है ना। ये सब ज़्यादा करके लार्ज इंटेस्टाइन में रहते हैं, बड़ी आंत में रहते हैं, है ना, जहाँ की पैखाना स्टोर होता है। और ये जो कीड़े होते हैं जो पेट में जो दिखाई देते हैं आँख से, अब वो स्मॉल इंटेस्टाइन से लेकर के ड्यूडेनम का माने स्मॉल इंटेस्टाइन के शुरू के भाग से लेकर के लार्ज इंटेस्टाइन कहीं भी रह सकते हैं, है ना। तो अब हम लोग बात करते हैं, तो ये कन्फ्यूजन दूर हो गया कि पेट के बैक्टीरिया एंटीबायोटिक से कीड़े नहीं मरते हैं और कीड़े के दवा से एन एंटी बैक्टीरिया नहीं मरते, है ना। तो अब हम लोग वर्म की बात करते हैं। वर्म जो होते हैं कॉमन जो है इंडिया में पांच तरह के होते हैं और ये नंगी आंखों से दिखा निमेटो हेलमिन्थिस फाइलम में बिलोंग करता है। और ये पांच कीड़ों के जो होते हैं जिसमें सबसे कॉमन है वो है राउंड वर्म, जो केंचुआ देखें उस तरह का होता है, छोटा भी हो सकता है, कभी कभी पैखाने में निकलेगा तो दिखाई नहीं भी दे सकता है, पैखाना के मल के साथ मिक्स रहेगा तो। और दूसरा हो गया पिन वर्म, जो पिन की तरह रहता है, एकदम छोटा छोटा उजला उजला, और इस तरह से चलता है पैखाना पर के रास्ता पर, ये सबसे ज़्यादा निकलता है, इस तरह से, इस तरह, इस तरह से चलते हुए आपको दिखाई देगा या नहीं भी दिखाई दे सकता है, है ना। टेप वर्म, और टेप वर्म जो होता है फित्ता कृमि इसको कहते हैं, और फित्ता की तरह होता है। राउंड वर्म को कहते हैं गोल गोल होता है, इसलिए उसको round worm. Pin worm pin की तरह होता है, इसलिए इसको दिखाई जिस तरह से देता है ना उसी के तरह से इसका नामकरण किया गया। हुक वर्म, हुक वर्म एक चौथा जो है, चौथा जो हुक वर्म है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में एकदम जो है फर्स्ट पार्ट ड्यूडेनम में ही वो उसके मुंह में हुक रहता है, जो अपना इस तरह से एकदम धसाए हुए रहता है। ये सबसे मुश्किल चीज़ होता है ठीक करने में, या बहुत ही दिक्कत करता है ये ठीक होने में। तो ये जो है हुक वर्म इसलिए इसको कहते हैं, इसके मुंह में चार हुक रहते हैं, वो धसाया हुआ रहता है इंटेस्टाइन में, इसलिए इसको हुक वर्म कहते हैं। वो भीप वर्म होता है, ये काफ़ी रेयर है लेकिन ये भी है, भीप की तरह होता है ना। तो ये जो शुरू का चार जो हमने बताया, राउंड वर्म, टेप वर्म, ये फिर पिन वर्म और हुक वर्म, ये चारों कॉमन है इंडिया में। सबसे ज़्यादा राउंड वर्म या और पिन वर्म कॉमन है। तो राउंड वर्म ये सब होते क्यों हैं? पहले इस ये सब का होने का कारण इस तरह से है कि <clears throat> जो हम लोग इसके जो इसके जिसके पेट में ये रहेगा उसमें ये अंडे भी देता है, और ये अंडे जो है हमारे स्टूल से निकलते हैं, और अगर स्टूल से निकलते हैं तो गांव देहात में ये ज़्यादा होता है और शहरों में भी होता है। तो वो शौच से आने जाने के बाद अगर हाथ अगर साबुन से नहीं दिया जाए, धोया जाए, तो उसके हाथ में ये लगे हुए रह जाते हैं और वो फिर खा लेने से होता है। उसी हाथ से खाना खा लिए तो हुआ, ऐसा शहरों में भी हो सकता है, कम होता है लेकिन होता है। पहला कारण। दूसरा कारण होता है कि अगर हम लोग ये जो है फल या सब्जी कच्चे जो खाते हैं, सलाद वगैरह, अगर उसको बहनी अच्छा से नहीं धोया गया तो वो मिट्टी से ही होता है, और उस मिट्टी में अगर अगर रहा, मतलब खेतों में तो मल शौच त्याग यहाँ काफ़ी कॉमन चीज़ है, ऑल ओवर इंडिया लगभग है, तो उससे उसके कीड़े जो है, उसके अंडे जो है उसमें रहते हैं, और वो हम लोग खा लिए तो फिर वो हो सकता है।
तीसरा कारण जो है टेपवर्म का होने का कारण, वो पोर्क से होता है, सुअर के मांस में रहता है, उसके मांस में ही उसका लार्वा रहता है, अंडा। और अगर हम लोग उसे बिना बढ़िया से कुक किए हुए जो लोग खा लेते हैं, उसको टेपवर्म होने का होता है कारण। और सबसे मेन चीज़ जो है ये है का होने का कारण, जैसे कॉमन लाइफ स्टाइल में, जनरल लाइफ स्टाइल में हम लोग खा ही लेते हैं किसी न किसी तरह से एग्स, चाहे सलाद के थ्रू खाएं या सब्जी के थ्रू खा लें, है ना, खा ही लेते हैं। फल के थ्रू भी कभी कभार हो सकता है, अमरूद उमरूद गिरा पेड़ के ज़मीन पर नीचे तो उसी तरह से आ गया मार्केट में, हम लोग खा लेते हैं। तो असली दिक्कत तो हमारा इन, अगर पेट कमज़ोर है ना, अगर पेट में एसिडिटी है, इंडाइजेशन है, ठीक से पच नहीं रहा है, है ना, पेट अगर कमज़ोर है तो ये हमारा जो पेट है उसके अंडों को मार नहीं पाता, असली दिक्कत यही हो जाता है, है ना। पेट तो पेट हमें चाहे किसी भी तरह से कमज़ोर हो जाए, चाहे हम लोग ज़्यादा ऑयली खा रहे हों, ज़्यादा एसिडिक फूड खा रहे हों, है ना, तो पेट हमें हम लोगों का अगर मजबूत है तो अगर हम लोग उसका अंडा खा भी लेते हैं तो वो उसको मार देता है। ये बात हमेशा याद रखिए। इसलिए पेट हम लोगों को अपना मजबूत करना चाहिए, करके ही रखना चाहिए। अब बहुत सारे लोगों को शिकायत रहती है कि पेट के कीड़ा के कितना भी दवा खाते हैं तो मरता ही नहीं है, है ना। अगर नहीं मरेगा तो क्या बार बार होगा, बार बार उसके लक्षण आएंगे। तो अब हम लोग पहले लक्षण के बारे में चर्चा करते हैं। लक्षण के बारे में सबसे पहला जो रहता है, इसका पेट जो है ना, अगर किसी के भी इंटेस्टाइन में ये कीड़े हो गए तो उसको आ, उसका जो <clears throat> पहला लक्षण आता है, या कोई ज़रूरी नहीं है कि कभी कभार सिम्टमलेस भी रहता, बड़ी दिन तक के पेट में कोई दिक्कत नहीं करेगा, यूं ही रहेगा पेट में आपका कीड़ा, है ना। तो देखते होंगे डॉक्टर पेट के हल्का फुल्का भी कोई दिक्कत हो डॉक्टर गोली चला देते हैं एक दो, वो ठीक भी चीज़ है। तो पहला जो सिम्टम है इरेगुलर बॉबल हो जाता है, मतलब पैखाना कभी कम लगेगा, कभी ज़्यादा लगेगा, पैखाना कभी लूज हो सकता है, कभी हार्ड हो सकता है, हार्ड भी हो सकता है, है ना। और इसको कहते हैं इरेगुलर होना। मॉर्निंग इवनिंग किसी का आदत है पैखाना होने का तो उसको दोपहर के भी लग जाएगा, तो ये हो जाएगा, कभी हार्ड कभी लूज, इस तरह से इरेगुलर हो जाता। पैखाना में कीड़ा भी निकल सकता है, पिन वर्म खास करके निकलता है इस तरह से, कभी कभार एस्कैरिस भी निकलता है, ये जो राउंड वर्म, राउंड वर्म जो कहते हैं केचुए की तरह, वो भी निकलता है, है ना। और टेप वर्म का भी जो प्रोग्लोटिड्स होता है उसके एक पार्ट्स को फित्ता फित्ता करके थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा टुकड़ा भी गिरता है, तो वो हम लोग पहचान नहीं पाएंगे, वो लोग माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन के द्वारा पैथोलॉजी में पता लगता है, तो वो भी गिरता है वो पैखाने के थ्रू, है ना। कोलिक हो सकता है, पेट में दर्द बच्चा लोग में खास करके होगा, इस तरह से पेट पकड़ के बैठेगा बच्चा सब, है ना, पेट ऐसे दबा करके, हाँ, तो ये हो गया। ओकेजनल पेलिक हो, कोलिक होगा, कभी कभार सीवियर कोलिक भी हो सकता है, पेट में अगर कीड़ा हो गया तो उस ज़्यादा कीड़ा हो गया तो हो सकता है कि ओकेजनल कोलिक के बदले बजाय रेगुलर कोलिक भी रहे। पैखाने के रास्ता पर खुजली होगा, नाक भी खुजली करेगा। पैखाने का रास्ता पर कभी कभी छोटे बच्चे रात को उठ करके खुजलाने के लिए बोलता है या खुद खुजलाता है है ना, तो ये कीड़ा का ही लक्षण है। और बच्चे जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं, साल भर डेढ़ साल के जो गोदी गोद में रहते हैं, वो देखिएगा कि माँ के या नर्स के जो उन, उनको गोद में लिए रहते हैं, उसके न, उनके गोद पर जो है ना इस तरह से नाक रगड़ते रहेगा, है ना, इस तरह से नाक रगड़ेगा या ऐसे ऐसे करते रहेगा। जब ऐसा ऐसा तो गंदगी से भी कर सकता है, लेकिन ज़्यादा करेगा वो लोग। सोए हुए बच्चे जो होते हैं लार चुआ देते हैं तकिए पर, ये भी एक लक्षण है, कोई ज़रूरी नहीं है लेकिन ये भी एक लक्षण है। और नौजिया फीलिंग आएगी, है ना। कभी कभार एसिडिटी भी होता है, खट्टी डकार आना, हीक जलना आना, नौजिया आएगी। जब मुंह, खास करके जब मुंह धोने को जाता है तो मुंह में लार जैसा भरा आता है, उबकाई जैसा आता है, तो ये एक लक्षण है। वोमिटिंग भी होता है कभी कभार, तो बहुत सारा वोमिटिंग होते रहता है कीड़ा के लक्षण में, कि पेट में कीड़ा हो जाएगा। और कीड़ा जो है ना, जो हम लोगों का जो खास करके ये सब जो है राउंड बर्म, हुक बर्म, ये सब जो है ना, ये हम लोग के डाइजेस्टेड फूड मटेरियल पीता है, खाता है। और ये हुक बर्म जो, जो है वो तो लार्ज इंटेस्टाइन से सीधे ब्लड सक करता है, तो उसमें सबसे ज़्यादा खून की कमी हो जाएगा। खून तो हम लोग हुक बर्म का रोगी इतना देखे हैं, मतलब ऐसा ऐसा देखे हैं जिन लोगों का खून चढ़ाना पड़ जाता है, तीस परसेंट चालीस परसेंट तक उसका खून आ जाएगा, सारा शरीर फूल जाएगा, पीला जैसा हो जाएगा। और इस सब में ज़रा कम होता है टेप बर्म पिन बर्म में, लेकिन होता है, खून की कमी हो जाएगा, चूँकि वो लोग सीधे डाइजेस्टेड हम लोग जो खाना पचाते हैं पेट में और वो उसको खा जाता है, तो हम लोगों के शरीर में खाना जाता नहीं है, तो इसलिए भूख भी ज़्यादा लगता है ना, भूख ज़्यादा भी लगने लगता है। कैनाइन हंगर होगा, रेवेनस हंगर उसको कहते हैं, राक्षसी भूख लगेगा कि कितना जल्दी जल्दी खाएं, कितना खा लें, है ना। इससे स्वीट का जो डिजायर भी पैदा होता है। अगर हम लोग के शरीर में खून में खाना जाएगा ही नहीं तो ब्लड तो ग्लूकोज मांगेगा, ब्रेन जो है मीठा चीज़ खाने की कोशिश खोज रहेगा, है ना, लगेगा उसको कि कितना जल्दी हम अपना शुगर लेवल मेंटेन कर लें, इसलिए शुगर का डिजायर पैदा होता है पेट में कीड़ा का रहेगा तो। कभी कभार भूख मर भी जाता है, ये दोनों चीज़ होती है। जैसे लूज मोशन होना, हार्ड मोशन होना भी होता है, इरेगुलर बॉवेल हो जाता है, उसी तरह से भूख जो है कभी कम हो जाता है, कभी ज़्यादा हो जाता है। और एक कीड़ा जो एस्कैरिज है, राउंड बर्म, वो कभी कभार इस तरह से भी होगा कि इंटेस्टाइन के उसका जो ओवा होता है अंडा, उस या लार्वल स्टेज जो होता है उसका वो जो है इंटेस्टाइन के महीन खून के नलिए के द्वारा ब्लड कैपिलरीज के थ्रू मेन स्ट्रीम में भी आ जाता है।
ब्लड स्ट्रीम में आ जाएगा, फिर वो बढ़ जाएगा, है ना, बढ़ जाएगा, वो लीवर में जाएगा तो लीवर को खाने लगेगा, तो वहाँ दर्द होगा, ये सब चीज़ें पता चलेगी। हम लोग सीटी स्कैनिंग वगैरह कराएंगे तब, ऐसे तो नहीं, ये ये उसका कॉम्प्लिकेशन है, इलाज नहीं कराने के बाद का चीज़ है, है ना। फिर ब्रेन में भी चला जाता है, उसको हमको उसको हम लोग सिस्टिसर्कोसिस कहते हैं। अगर ब्रेन में वो कीड़ा चला जाएगा तो क्या होगा, जो हम लोग इलाज नहीं कराते हैं कभी कभार या टालते रहते हैं, तो वो ब्रेन में चल जाएगा तो ब्रेन को भी खाएगा, वो खाएगा तो हम लोगों को मिर्गी का दौरा इस तरह से आएगा और मुंह से झाग वगैरह आ जाएगा। तो उस टाइम सीटी स्कैनिंग करने कराने से ये पता चल जाता है कि ब्रेन में भी कीड़ा पहुंच गया है। छोटा ही फॉर्म में ही रहता है, ब्रेन में बड़ा ज़्यादा होता ही नहीं है। ज़्यादा होगा तो जैसे ही वो खाने लगेगा हम लोगों का मिर्गी का दौरा जैसा आने लगता है, है ना, कन्वल्सन जिसको कहिए। तो वो उसी समय पता चल ही जाना है, चल ही जाना है, डॉक्टर ही जाएंगे ही जाएंगे उस टाइम तो आप, है ना। और इसके कुछ रेयर सिम्टम्स भी है, जैसे ड्रीमी स्लीप, खूब ज़्यादा सपना आएगा। ये कोई ये नहीं है, ये माने प्रूव्ड चीज़ें नहीं है, लेकिन ऐसा देखा जाता है generally. Craving for indigestible things, ये तो प्रूव्ड है। अब जैसे कि जब हम लोग के पेट में कीड़ा हो गया तो वो nutrition ब्लड में जा नहीं रहा जितना चाहिए और कैल्शियम की कमी हो जाती है बॉडी को, तो ब्रेन डिजायर करता है कि हमको कैल्शियम दो, चाहे जैसे दो। तो छोटे बच्चों में भी नहीं, बड़े-बड़े लोगों में भी हम देखे हैं कि वो लोग मिट्टी खाते हैं, खल्ली खा लेते हैं, जो कैल्शियम का स्रोत होगा ना, ईंटें खा लिए, है ना। तो ये भी एक चीज़ है। ये जो है एक सिम्टम और है इसमें, दांत कड़कड़ाता है बच्चा सब या बड़े लोग भी सोए हुए में दांत कड़कड़ाते हैं, वो भी यही चीज़ है कि ब्रेन जो है खोज रहा है कि कैल्शियम हमको किसी भी तरह से पूरा करो, और पूरा तो हम लोगों को हो नहीं पा रहा जनरल खाना से, तो वो कुछ भी खा लेगा। इसी को कहते हैं क्रेविंग फॉर इनडाइजेस्टेबल थिंग, ना पचने वाले चीज़ों को भी का भी भूख कीड़ा में लग जाता है। ये कितना डेंजरस चीज़ है। यहाँ पर मैं आप लोगों को एक कहानी शेयर करना चाहूँगा, भगवान ना करे किसी के साथ ऐसा हो। एक तिलैया का रोगी था, मेरे पास आया था, उसका बच्चा था, उसका दस या बारह साल का था। वो जब आया, बहुत सारा इलाज किए हुए था, तो वो जब आया तो फिर दस बारह साल का बच्चा का हाथ इतना पतला था और पेट इतना बड़ा था। जैसे ही मैंने उसके पेट पर हाथ रखा पैल्पिटेट करने के लिए, तो वो गूँथा हुआ आटा जैसा लगा, जो कि एक साइन है pet ke kire का। तो वो उसको मैंने पूरा पूरा मुझे ये अंदेशा हो गया कि इसको पेट में कीड़ा ही है। मैं जैसे ही कीड़ा दिया, कीड़ा का गोली दिया, कल हो करके उसका फैमिली वाला आया और बोला कि उसके पेट से खूब कीड़े निकल रहे हैं, और वो फोटो खींच के लाया था मोबाइल में, इतना कीड़ा निकला राउंड बार, है ना। किसी तरह से उसका जान बचा। और पेट के में, इंटेस्टाइन में कॉम्प्लिकेशंस में ये भी जाने उसको छेद करके काट दिया था, इतना कीड़ा हो गया था। और वो फिर हमने उसे चाइल्ड सर्जन के पास भेजा तो वहाँ उसका थोड़ी सी आंत काट करके निकालना पड़ा और फिर वो ठीक हो गया। लेकिन इस सब प्रक्रिया में तीन चार महीने लगे और बच्चा हेल्दी हो गया। तो देखिए कि कितना मतलब सीरियस इशू कर देता है कभी कभार। और ये हुक वर्म तो सीरियस कर ही देता है, खूने पी जाएगा पूरा का पूरा। तो हुक वर्म का ट्रीटमेंट, और ट्रीटमेंट जो है ना यहाँ पर मोबाइल पर बताना जो है संभव नहीं है, है ना। वो इतने सारे चीज़ों को मोबाइल पर हम कैसे बता दिया जाएगा, डॉक्टर डायग्नोज करेगा, देखेगा क्लिनिकली, तो ये ट्रीटमेंट जो है ठीक नहीं होता। अब इसमें हम लोग ये बताते हैं इन्वेस्टिगेशन, पता कैसे चलेगा कि मेरे पेट में कीड़ा है ना, कीड़ा इस तरह से पता चलेगा। सबसे ज़्यादा ज़रूरी रूटीन एग्जामिनेशन ऑफ स्टूल, इसी में सारा कीड़ा का अंडा निकल करके पता चल जाता है कि इसमें है। कभी कभार नहीं भी पता, मतलब एकदम कन्फर्मेटरी नहीं है, अगर कम कीड़ा रहेगा पेट में ना तो अंडा नहीं निकला, एक बार में नहीं निकलेगा, दो बार चेक कराया जाएगा, लेकिन उसमें जनरली निकल ही जाता है। रूटीन एग्जामिनेशन ऑफ स्टूल इसको करते हैं। अगर बच्चों को डाउट है या किसी को भी डाउट है तो आपको ज़रूर ये रूटीन एग्जामिनेशन ऑफ स्टूल कराना चाहिए, है ना। और इसका फोकस जो है, आ, हम लोगों को फोकस ये रखना चाहिए ट्रीटमेंट में। मेडिसिन तो हम नहीं बता पाएंगे, लेकिन ये आप ट्रीटमेंट में ये जानिए कि सबसे पहले हम लोग अपना डाइजेशन सुधारें। जिन बच्चों को पेट में बार बार कीड़े हो जाते हैं, कुछ लोग तो पंद्रह दिन के बाद दवा खाया फिर वही हाल है, दांत कड़कड़ा रहा है, भूख कम गया, प्यास कम गया, है ना, इस तरह की चीज़ें आती है। तो ट्रीटमेंट में सबसे पहले फोकस करना चाहिए कि जंक्स बंद कर देना चाहिए, ऑयली चीज़, घी तेल में छने हुए चीज़ एकदम बंद कर देना, हाईली एसिडिक फूड, खूब मतलब ज़्यादा मिर्च मसाला, सादा भोजन कीजिए, सादा भोजन कीजिएगा, धीरे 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 आपका इंटेस्टाइन हेल्दी हो जाएगा, एसिड एंजाइम का पेट में जो बैलेंस बन जाएगा, खाना ठीक से पचने लगेगा और उसके बाद पेट हमारा खुद ब खुद कीड़ा मारेगा, तब भी आप कीड़े से निजात मिलेगा आपको, है ना। और इसका इलाज जो है कभी कभार लंबा चलाना पड़ता है, जिन लोगों को बहुत दिनों से रहता है कीड़ा पेट में, और कभी कभार शॉर्ट ड्यूरेशन भी रहता है। आप बिना डॉक्टर के सलाह के भी आप छः महीने पर कुछ भी शक हो तो आप एक गोली खा सकते हैं, है ना, कीड़े का। अब इस वीडियो में इतना ही, अब मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ऐसा लगता है कि इस वीडियो से कुछ हमें नॉलेज मिला तो प्लीज़ इसे सिर्फ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ज़रूर, ताकि आगे आगे आने वाले वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। अब मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।